हेई गाइज वेलकम टू वेबडेव क्लाउट तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक रियेक्ट की वेब अप्लिकेशन है उसको S3 बकेट पे AWS पाइपलाइन के थ्रू कैसे डिपलोई करें तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए चाहिए हमें एक S3 बकेट जो कि यहां पर हमने पहले से S3 बकेट क्रियेट करके रखा है जिसमें एक रियेक्ट की वेब अप्लिकेशन को होस्ट किया है रियेक्ट की वेब अप्लिकेशन को S3 पर कैसे होस्ट करें इसका वीडियो हम पहले बना चुके हैं तो यह वीडियो आपको आई कुछ changes है वो यहांपर deploy करने है। तो वह कैसे करें। वष देखते हैं AWS code pipeline के थुक्रू.. तो इसके लिए चला जाते हैν code pipeline section में और यहाँसे create करते हैं हमारी React deployment करने की pipelineुआ तो यहांसे create pipeline है। यहाँए pipeline का कुछ name देता है एप डेपलोई या डेपलोईमेंट और यहाँ पर रोल आटोमेटिक क्रियेट हो जाएगा यहाँ पर सोर्स प्रोवाइडर हम गीटब को लेंगे क्योंकि हमारी रिपोजिटरी है वो फिलाल github में है तो connect to github जैसे ही connection पर क्लिक करेंगे यहाँ पर confirmation के लिए पूछेगा क्योंकि मैं already github में login हूँ तो यहाँ पर सिर्फ confirmation के लिए यह पूछेगा otherwise you have to first logged in and then confirm और यहाँ से repository सिलक करनी पड़ेगी तो यह सब मेरी predefined repository है मेरे github account में तो उसमें से मैं select कर लेता हूँ demo react app जिसमें की मेरी यह जो react की web application है उसका code है और उसकी branch select कर लेता हूँ तो फिलाल एक ही branch है master और यहाँ से next क्योंकि यह react की web application है तो इसकी हमें build भी generate करनी रहेगी अगर php की web application होती तो उसमें कुछ build generate करनी की जरूरत नहीं है तो हम यह step को skip भी कर सकते हैं लेकिन यह क्योंकि react की web app है तो हमें build step की जरूरत पड़ेगी तो यहां से हम select करेंगे AWS code build अगर आप Jenkins पे भी build करना चाहते हो तो यहां से Jenkins भी select कर सकते हैं लेकिन फिलाल हमारे पास Jenkins का कोई भी instance running नहीं है तो इसलिए हम AWS code build को select करते हैं जैसे ही AWS code build को select करेंगे दूसरे options यहां पर visible हो जाएंगे और यहां से हमें create project करना है और यहां से कुछ project का नाम देते हैं let's say react build और managed image operating system let's say ubuntu runtime standard image let's say standard 7 जो भी latest वो select कर लेता है और build spec file जो कि हमें रखनी है जिसमें हम build steps specify करेंगे तो उसका नाम क्या रहेगा default नाम रहेगा build spec.yml अगर कुछ हम और नाम भी देना चाहते हैं तो यहां पर specify कर सकते हैं लेकिन फिलाल हम उसको build spec.yml से address करेंगे तो यहां पर कुछ देने के जरूरत नहीं है और फिर cloud watch log में अगर हमें output चाहिए तो यहां पर configure कर सकते हैं group name और stream name cloud watch log भी कैसे configure करें उसका video भी इस channel पर आपको मिल जाएगा अगें i button पर information check कर सकते हो तो अभी हमें cloud watch में फिलाल कोई log नहीं चाहिए तो यह disable कर देते हैं और continue to code pipeline ओके यह role already exist है तो let's say one और continue to pipeline to already exist यहां पर कुछ policy का लफड़ा है तो यहां पर कुछ change देते हैं नेम और यह भी प्रोजेक्ट क्रियेट कर रहा है ओके अभी हमारा प्रोजेक्ट क्रियेट हो गया तो अभी यहां से next step में चले जाते हैं next step है deploy provider हमारी यह जो web application build होके हमें कहां कौन से destination पर deploy करनी है तो वो यहां पर select कर सकते हो तो अभी हमारे case में हमें deploy करनी है s3 bucket पर यहां से Amazon s3 select कर लेते हैं और bucket हमारा bucket है demo react-bucket-123 और यहां पर extract file before deploy का option सी लग कर लेते हैं क्योंकि हमें सारी files और folder s3 के root में चाहिए है zip के format में नहीं चाहिए क्योंकि हमारी web application हो स्थरी पर hosted है तो इसके लिए यहां पर extract file before deploy और click on next कि यह हमारी pipeline है वो create होने के last step में है और यहां पर pipeline create हो रही है अभी हम execution को stop कर देते हैं stop in abandon ओके तो यहां पर आप देख सकते हो यह हमारी repository का structure है यह my app है वो react की web application है इसके अंदर इसका सब code है और यहां पर route में my app के parallel में हमें अपनी build spec dot yml file रखनी है build spec dot yml में क्या लिखना है वो मैं step by step यहां पर explain करूंगा तो यह है build spec dot yml यह आपको internet पर से इसका sample मिल जाएगा तो अभी हमें npm के through इसकी build create करनी है तो इसमें runtime version होगा node.js 18 तो यह जो node.js है npm 18 वो पहले से build के step में included रहेगा और pre-build step में हम क्या करेंगे कि हम my app के folder में जाएंगे basically यह जो हमारी repository का structure है उसे हम देखें तो my app के अंदर यह जो code है उसके अंदर जाएगा फिर eco सिर्फ printing के लिए है और वहाँ पे जाके npm install करेगा ताकि जो भी node modules है वो सब create हो जाए node modules create होने के बाद next step आएगा build का वहाँ पे जो build का command है react की web application build करने के लिए जो command है npm run build वो execute करेगा ताकि उसके अंदर build directory generate होगी और उसके अंदर हमारी जो builds की जो file है वो सब रहेगी तो यह सारे steps है वो cool मिला के क्या करेंगे पहले steps में node install करेंगे उसके बाद my application में जाएंगे वहाँ पे npm install run करेंगे npm install run करते ही node modules और उसके अंदर सारे packages create हो जाएंगे उसके बाद आएंगे build step में build step में आके npm run build run करेंगे और वो create करेगी हमारी react की web application की build और जैसे ही build create हो जाएगी सारे artifacts है वो s3 bucket में s3 bucket के root में store हो जाएंगे और जो existing है उसको replace कर देंगे अगर existing कुछ है मतलब अभी existing में हमारे s3 bucket में already react की web application run हो रही है तो उसमें कुछ भी change है तो वो changes के साथ overrate हो जाएंगे तो यहां पर base directory इसलिए मैंने यहां पर base directory दी है क्योंकि otherwise if मैं यह अगर specify नहीं करूंगा तो सारी की सारी चीज है वो s3 bucket के root में वो डाल देगा तो वो हमें नहीं चाहिए हमें सिर्फ वही चाहिए कि जो build में generate हो जितनी files और folders वही हमें s3 bucket के root में रखने है सब कुछ root में नहीं रखना यह माई एप और यहां पर और भी files है test.txt जो मैंने initial commit के लिए यूज की थी text.txt तो यह सब हमें नहीं चाहिए हमें build spec.yml भी नहीं चाहिए हमें वहीं चाहिए जो माई एप में यहां पर create होगा build generate होने के बाद वहीं हमें artifacts में चाहिए और वहीं हमें s3 bucket के root में भी चाहिए तो इसलिए यह path specify किया है और चलिए देखते हैं यह इस रिपोजिटरी में पुश करके already इसमें सब है ही तो हमें सिर्फ यहां पर आकर release change करना है यहां पर release change करते ही जो changes है वो s3 bucket के अंदे deploy हो जाएंगे लेकिन फिलाल कोई change नहीं है तो फिलाल हम कुछ change कर लेते हैं हमारी web application में let's say यह my app है इसमें source में चल जाते है है और index.js में चल जाते हैं और यहां पर इसका html अगर देखें तो इसकी जगह पर हम अपना कुछ लिख लेते हैं यहां पर लिख देते हैं this is change code और यहां पर जाके status चेक कर लेते हैं तो अभी app.js में change हुआ है तो commit में add.git commit-m changed app.js और push कर देते हैं जैसे ही push करेंगे यह जो हमारी pipeline है वो automatically trigger हो जाएगी यहां पर पहला step है वो in progress में जा चुका है मतलब यह code fetch करना चालू कर दिया है इसने let me make it big पहला step success हो गया और अभी चाहरा है build के step में दूसरे step में इसकी detail भी आप यहां से check कर सकते हैं new tab में यहां पर यह log दिखाएगा कि अभी कौन से steps में है अगर कोई error भी रहती है तो यहां पर वो specify कर देगा कि fade और यहां पर context में reason भी आ जाएगा कि कौन से reason से fail हुई है अभी in progress है install succeeded मतलब install step में हमने लिखा था node.js installation का command तो वो हो गया है pre-build भी successful हो चुका है pre-build में हमने लिखा था npm install जो की node modules के packages को generate करता है तो वो भी success mode में जा चुका है build में हमने लिखा था build generate करने का code npm run build तो वो भी successful हो चुका है post build step है वो mandatory नहीं है post bit step हमने लिखा भी नहीं है तो इसलिए यह by default success हो नहीं है less than one second में क्योंकि specify ही नहीं किया है और यह पूरा complete success हो चुका है तो हम यहां पर जाके देखते हैं यह भी success हो चुका है और इसके बाद का deploy का जो step है वो भी success mode में जा चुका है तो अभी हम direct जाके output में चेक करते हैं कि यह जो changes है वो यहां पर आया है या नहीं ओके यहां पर जो change है s3 bucket में वो जा चुका है तो यह था how to deploy your react web application in s3 bucket using AWS code pipeline यह वीडियो आपको informative लगा होगा तो मिलते हैं next video में till then have a nice time